तो दोस्तों अभी आपने जिस तरह का subscribe button देखा है, ठीक है, जिसको कि आप अपने वीडियो में लगाना चाहते हैं, तो उसको हम कैसे बनाएंगे। देखिए उसके लिए आपके पास सबसे पहले kinemaster ऐप होना बहुत ज़रूरी है। और अगर आपके पास kinemaster नहीं है तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, बट वहाँ से डाउनलोड करेंगे तो उसमें वाटर मार्क आएगा, ठीक है, और उसका लाइसेंस आपको परचेस करना पड़ेगा। बट अभी यहाँ पे हमने आई बटन में एक लिंक दिया है, आप वहाँ पे जाएंगे तो वहाँ पे उस वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं kinemaster बिना वाटर मार्क वाला, ठीक है। तो चलिए अब वीडियो पे चलते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, प्लस आइकॉन पर क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद यूट्यूब के लिए करना है तो सिक्सटीन बाई नाइन का रेशियो सिलेक्ट कीजिएगा। इसके बाद मीडिया पे जाएंगे। मीडिया पे जाने के बाद, ठीक है, इसका एक इफ़ेक्ट है वो आपको डाउनलोड करना होगा। वो आप डाउनलोड कैसे करेंगे उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ पे जाकर डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है, जो ग्रीन स्क्रीन है इसका। तो ग्रीन स्क्रीन आप पहले यहाँ पे ले लेंगे, ठीक है। तो देखिए ये जो है इसको आपको प्ले करके दिखा देते हैं एक बार। देखिए ये जो आपने देखा अभी, ठीक है, इस ग्रीन स्क्रीन में आपको अपना क्या करना है, आपका जो प्रोफाइल फ़ोटो है चैनल का, उसको आपको यहाँ पे बीच में एडजस्ट करना है। अब देखिए अब आपको इसके बाद क्या करना है, ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट पे आएंगे, इसके बाद आपको लेयर पे जाना है, ठीक है। तो अभी रुक जाइए, पहले इसको थोड़ा सा स्वाइप कर लेते हैं। ये हमारा जो है देखिए अब ये फुल यहाँ पे आ चुका है, ठीक है, पूरा यहाँ पे दिख रहा है। अब इस पोजीशन पे आने के बाद लेयर पे आना है, इसके बाद मीडिया पे आएंगे और आपको जो भी फ़ोटो इसके अंदर लेना है वो फ़ोटो आप ले सकते हैं, ठीक है। तो हमने जो फ़ोटो लिया था वो तो हमने वहाँ पे अपना फ़ोटो एक डाल कर बना लिया था, ठीक है। तो अभी हमारे पास जो फ़ोटो दिख रहा है हम यही फ़ोटो सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। कोई सा भी फ़ोटो आपको एक यहाँ पे ले लेना है जो आपका चैनल का फ़ोटो है। ज़्यादा बेटर है कि आप अपने चैनल का फ़ोटो ही यहाँ पे लें, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे एक फ़ोटो ले लेते हैं, चलिए इसको हम ले लेते हैं, ठीक है। इसको अब यहाँ पे एडजस्ट कैसे करना है वो देखिए, अभी फ़ोटो हमने ले लिया है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, क्रॉप पे जाएंगे, ठीक है, क्रॉपिंग पे जाएंगे, मास्क जो है इस पर क्लिक करेंगे, शेप पे जाएंगे, फिर ये गोल सर्कल वाला जो है इसको सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए सर्कल वाला जो हमने सिलेक्ट किया है, ठीक है, तो सर्कल वाला जो सिलेक्ट है इसको हमें रखना है और ये पूरा गोल करना है, ठीक है। तो गोल कैसे करेंगे वो देखिए, क्रॉप पे जाएंगे, क्रॉप पे जाने के बाद देखिए इसको साइड से इस तरह से करेंगे, ठीक है।
क्योंकि आप सर्कल जो सिलेक्ट किया है हमने डायरेक्ट, ठीक है, तो वहाँ से उस तरह से आता है। अब देखिए ये परफेक्ट गोल हो चुका है, तो इस पर क्लिक करेंगे, इसका साइज जो है छोटा करेंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए इसको इतना छोटा करेंगे कि ये यहाँ पे एडजस्ट हो जाए। अब ये यहाँ पे फिट हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इसको हमने यहाँ पे एडजस्ट कर लिया, ठीक है। इसको आपको ध्यान दीजिएगा कि आपको ये जो आप कीजिएगा तो इसको इसी हिसाब से करना है कि ये इस बॉक्स के अंदर फिट हो जाए, ठीक है, बाहर ना निकले। अब देखिए इसको एक बार हमको प्ले करके देख लेना है, ठीक है। तो चलिए पहले इसका हम क्या करते हैं, प्ले कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए इस तरह से ये फोटो है हो चुका है, ठीक है। अब देखिए इसमें हमको थोड़ा सा इफेक्ट डालना है, तो जो फोटो हमने डाला है इस पर क्लिक करेंगे, स्टार्टिंग पॉइंट पर लाएंगे, इन एनिमेशन में आएंगे, ठीक है। इन एनिमेशन में आने के बाद देखिए आप चाहें तो यहाँ पे फेड कर सकते हैं, लेकिन आप यहाँ पे पॉपअप कर सकते हैं। तो चलिए हम पॉपअप कर देते हैं, ठीक है। पॉपअप करने के बाद आपको क्या करना है, इसका टाइमर जो है सेट करना है, ठीक है। तो टाइमर आप इसका वन ही रहने दीजिए, ठीक है। अब देखिए इसको प्ले करते हैं स्टार्टिंग से फिर से, ठीक है। देखिए देखिए इस तरह से हमारा आ चुका है, ठीक है। लेकिन अभी ये जो शेप है हमारा थोड़ा सा और छोटा होगा, क्योंकि ये अभी पॉपअप होने के बाद ये बाहर चला गया था, ठीक है। तो अब इसको हमें एडजस्ट कर लेना है इसको अच्छे से कि इसके चारों साइड से जो बैकग्राउंड है कुछ दिखे नहीं। तो चलिए अब देखते हैं। देखिए परफेक्ट तरीके से आ चुका है। अब इसको सिर्फ आपको क्या करना है, इस पर फोटो पे क्लिक करेंगे, एंडिंग पॉइंट पे आएंगे और यहाँ पे आने के बाद हमको क्या करना है, फिर से इसमें इफेक्ट डालना है। तो अब देखिए दोस्तों जो फोटो सिलेक्ट किया था इसके एंडिंग पॉइंट पे आएंगे, इसके बाद आउट एनिमेशन पे क्लिक करेंगे और स्केल डाउन सिलेक्ट कर लेंगे, टाइमिंग जो है 1.5 कर देंगे, ओके कर देंगे। आप प्ले करके देख लेते हैं एक बार। देखिए ये परफेक्ट तरीके से बन चुका है। अब आपको क्या करना है, सिंपली ये बैक बटन है ऊपर में, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप इस पर क्लिक करेंगे एक बार, सेकंड नंबर पे जो है शेयर का ये बटन है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे जो रेजोल्यूशन है आपका, ये आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, कोई भी यूट्यूब के लिए चाहिए तो बेटर है कि आप कम से कम 720 पिक्सल एचडी जो है ये कीजिए, नहीं तो फुल एचडी जो है परफेक्ट है, और क्यू एच डी जो है ये आप कर सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ से कुछ भी ले सकते हैं। फ्रेम रेट जो है आप मिनिमम 24 लेंगे और 30 जो है परफेक्ट है। इसके बाद आप एक्सपर्ट पर क्लिक करेंगे, ये हमारा एक्सपर्ट हो जाएगा। अब देखिए ये हमारा वीडियो जो है छोटा सा ये सब्सक्राइबर का, ये हमारा एक्सपर्ट हो चुका है। अब इसको अपने यूट्यूब वीडियो में यूज़ कैसे करना है वो देखिए। इसके लिए भी आपको kinemaster में आना है, प्लस के आइकॉन पर क्लिक करेंगे, सिक्सटीन बाई नाइन का रेशियो सिलेक्ट करेंगे।
मीडिया पे आएंगे और आपको एक वीडियो सिलेक्ट कर लेना है कोई सा भी, ठीक है। जो वीडियो यूट्यूब पे आपको डालना है वो वीडियो सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये देखिए वीडियो हमने सिलेक्ट कर लिया है। अब इसमें वो बटन ऐड कैसे करना है वो देखिए। तो बटन ऐड करने के लिए आपको क्या करना है कि आप वीडियो जो सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, वीडियो सिलेक्ट करने के बाद जहाँ पे भी आपको बटन लगाना है, ठीक है, तो इसको आगे पीछे कर सकते हैं। जहाँ भी लगाना होगा आपको क्या करना है, लेयर पे क्लिक करेंगे, मीडिया पे आएंगे, एक्सपर्ट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये वाला जो है सबसे पहला वाला, ये अभी हमने एक्सपर्ट किया था, ठीक है। तो अभी देखिए ये बिल्कुल ग्रीन ग्रीन दिख रहा है, ठीक है। इसको आप क्या करेंगे, साइज अगर आप चाहें तो इंक्रीज़ कर सकते हैं, चाहे तो ऐसे ही रहने दे सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इंक्रीज़ हम कर लेते हैं। अब देखिए आपको क्या करना है, नीचे आएंगे और नीचे क्रोमा की है, क्रोमा की पे क्लिक करेंगे, इनेबल कर लेंगे, ओके कर देंगे। अब देखिए वीडियो प्ले करके आपको दिखाते हैं, जो हमने अभी subscribe button जो क्रिएट किया है वो यहाँ पे बिल्कुल अच्छे तरीके से शो करेगा, बैकग्राउंड कुछ भी शो नहीं करेगा, ठीक है। देखिए एक बार, तो देखिए आपने देखा अभी कैसे मैंने यहाँ पे subscribe button जो है यहाँ पे अपने वीडियो में ऐड कर लिया, बैकग्राउंड में कुछ भी नहीं दिख रहा है, एकदम परफेक्ट तरीके से। आप जो वीडियो बनाएंगे यूट्यूब के लिए तो जिस पोजीशन मतलब जिस टाइम पे आप सब्सक्राइब करने के लिए बोलेंगे व्यूअर्स को, उसी टाइम पे आप इसको ऐड कर सकते हैं। इसके बाद सिंपली आपको फिर वही बैक बटन पे आएंगे और वीडियो पे सिलेक्ट करेंगे, शेयर बटन पे जाएंगे, फिर रेजोल्यूशन जो है ये सब आप सिलेक्ट करके आप इसको एक्सपोर्ट कर लेंगे। उसके बाद आप इसको यूट्यूब पे अपलोड कर सकते हैं।
तो वीडियो कैसी लगी आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, हमें बताइएगा। गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ ही बेल आइकन पर प्रेस करके हमें सपोर्ट करना। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।